असलाम वालेकम, वेल्कम बैक तो मैं यूटीप चैनल, दिस इस राबिया, होब यू आर डूइंग वेरी वेल, सो गाइज मेरे पास है रिवाज यूके की कुछ प्रॉडेक्स जिनका रिव्यू करोंगे मैं आप लोगों के साथ और अपना परसनल एक्सपिरियंस भी शेयर क इसके बैक के ओपर पूरी डिटेल है, मतलब इतनके फीचर्स है, हाउ टू यूज है, और इंग्रीडियंट्स है, हर चीज जो है, इसके ओपर बहुत ली डिटेल से मैंशन की गई है, इसके तमाम प्रॉड़क्स ही बहुत अच्छे और मियारी होते हैं, और सबसे बढ़क इसके बहुते हैं कि से गुड़बाय तो ड्राय चाप्ड लिट्स एंड हलो तो अपरफेक्ट पाउट, इनका फीचर यह है, कि यह सॉफ्ट जल लाइक टेक्स्चर में है, जो के आपके होंटों को इंस्टन हाइडरेट करेगा, और इसको हाइडरोलाइजड कोलेजन और इन्फ्यूस्ट करके बनाया गया है, जिसकी वज़ा से लिप्स नरिश होंगे, सॉफ्टन होंगे, ब्राइटन अप हो जाएगे, सूध हो जाएगे, और लिप्स की स्किन जो है, वो रिजुवनेट हो जाएगी, बाइद वे यह पारबन फ्री है, और इसको ओपन करते ही, आपने होंटों के उपर अप्लाई कर देना है, मतलब इमेडियेटल आप इसको अप्लाई करेंगे, और पंदरा मिनिट तक आप इसको लगा रहने देंगे, उसके बाद रिमूफ कर देंगे, और रिमीनिंग प्रॉडेक्ट को मसाज करके आपने लिप्स में अब्स में फिर हैं मेरे पास सो क्लियर नोस पॉर क्लिंजिंग स्ट्रिप्स, इस पूरे पैक में सिक्स नोस ट्रिप्स होती हैं और अगर आप एक नोस ट्रिप लेते हो तो वो आपको पढ़ेगी सिक्स्टी रुपीज में, यानि के साथ रुपे में, इसकी बेक पर इच और इज चाहरू को आपके खाच ख्याल रखना है कि इस ट्रिप को अपलाई करना एक रास कि पहले इंगे और आप इसको अपने फेस कई ऑप यह फाफ्यार काकी काई 10 मेरे पास है Eye Patches Gel for Dark Circles और ये Easy and Effective Skin Solution है Visibly help करते हैं आपके डाक सिर्कल को रिमूफ करने में और आपके Eye Zone को Moisturized और Soft बनाते हैं ये Dark Circles Eye Patches हैं लेकिन Wrinkles और Fine Lines वाले Eye Patches भी अवेलेबल हैं रिवाज यूब के के अच्याँ ये एक Eye Patches जो है रिपेर करने के लिए इनके अंदर सानफ्लार सीड ओयल एड है, वाइटमिन ए और वाइटमिन ए ओयल एड है, जो के आंकों के जितने भी इस्योज होते हैं, उनके लिए बहुत जादा हेलपफुल है, यह कह करते हैं, कि आपके अंदर आई एरियस को लाइटर, फर्मर, पहले परफेक्ट पाउट लिप मास्क की बात करते हैं, तो यह कुछ अलग सी चीज लगती है, देखने में एट्रेक्ट भी बहुत करता है, प्राइस भी इसके रिजनेबल हैं, तो इसको लेने में कोई हरज नहीं है, यह लिप मास्क बहुत सॉफ्ट, स्लिपरी और जली क को अपलाई करवाया है, तो मुझे तो कोई खास रिजल्ट नजर नहीं आया, ना ही कोई फरक पड़ाया है, मुझे बिल्कुल समझ मिने है कि यह कैसे परफेक्ट पाउट है, कैसे आपके लिप्स इनको यूज करने के बाद रिपियर होंगे, और एक्स्पोली एट होंगे कहने का मकसद है कि यह सिर्फ एक शिश के बाजी है, उसके इलावा कुछ भी नहीं है, पंतरा मिन तक आप जब इनको अपलाई करों इसके बाद थोड़े से आपके लिप्स मोईश्राइज भी होते हैं, सौफ्ट भी होते हैं, और हलकी सी पिंकिश टेक्श्च्चर भी आत करो, इन सब चीज़ों को मिक्स अप करके आप अपने लिप्स के उपर लगाओगे, तो आपके लिप्स प्लंप भी होते हैं, सौफ्ट भी होते हैं, नारिश होते हैं, मोईश्राइज होते हैं, हाइडरेट भी होते हैं, लिप मास्क आप लेना चाहते हैं, वैसे मेरा नही करते हो तो कूलिंग अफेक्ट मिलता है आपको और 15-20 मिन के बाद आपने इसको रिमॉफ कर देना होता है सरफ एक बात की कमी है कि इननों ने ये बात मेंशन नहीं कि कि आप इसको डेली बेसिस पर यूज कर सकते हो वीक में आपने दो दफा इस्तमाल करना है या तीन दफा इसको आपका जो आई जोन है उसके ऊपर जो शैडोज हैं डाक सिरकल्स है वो रिमूफ होने में काफी हैल्प होगी गाइस यह नोस्ट्रिप बईस्ट है रिवाज हो कि यह वाके ही डर्ट को ऑईल को ब्लेक हेट वाइट हैस को अच्छी तरह से रिमूफ करती है नोस के आ कि वायट के नोस्त्रीप में प्लास्टिक लाइनर के साथ चिपकी होई है तो आप प्लास्टिक लाइनर से अलग करोगे फिर अप्लाइ करो कि आप लोगे पुल ओफ के साथ अपनी नोस को गीला करो फिर इस नोस ट्रिप को अपलाई करोगे तो ये चिपक जाएगी अच्छी तरह से मतलब खुश्क नोस के ओपर इसने नहीं चिपकना 15 मिन तक आप पिर वेट करो और फिर आप इसको अराम अराम से इसके एजिस से पकड़कर आप रिमूव करोगे अगर ये बहुत स्ट्रॉंगली चिपक गई है बहुत जादा पैंफूल है तो फिर आप इसको गीला करो और गीला करके इसको रिमूव करतो तो गाइस मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ये लगी ये लगी है